नमस्कार। व्याख्यान के पहले भाग में हिंदी सिनेमा की भाषा यात्रा पर हमने आज़ादी तक की बात की थी और अब इस दूसरे भाग में हम आज़ादी से लेकर अब तक की बात करेंगे। तो आज़ादी के बाद हिंदी सिनेमा पर चर्चा करते हुए हम अवश्य ही किसी निष्कर्ष पर पहुंचेंगे। देखिए धीरे धीरे कैसे पोस्टर जो है अपने किस तरह की स्थितियां बदल रहा है, अभिनेताओं के चेहरे किस तरह की भाषा को व्यक्त कर रहे हैं। और जैसा कि मैंने पहले भाग में भी कहा था कि सिनेमा भारतीय कलाओं में सबसे अधिक लोकप्रिय इसलिए है क्योंकि उसकी भाषा आम जनमानस की है। समाज का प्रत्येक वर्ग सिनेमा पसंद करता है और अक्सर उसके गीत उसकी जुबान पर चढ़ जाते हैं। सिनेमा और समाज के बीच में उसकी भाषा निर्णायक भूमिका अदा करती है। आज़ादी के बाद की स्थिति और घटनाओं के अनुसार सिनेमा की भाषा में परिवर्तन हुआ है, जो कि बड़ा ही स्वाभाविक है। सिनेमा समाज का आईना है। भाषा की बदलती रूपरेखा से ही समाज के बदलते स्वरूप को समझा जा सकता है। साथियों, भाषा ही सिनेमा के लोकप्रियता का मानक तय करती है। दे आइए देखते हैं आज़ादी के बाद कैसे सिनेमा की भाषा लगातार बदलती गई। भारत की आज़ादी ने कलाओं को मुक्त किया। अब व्यक्ति आज़ाद था। मानसिक गुलामी से मुक्त होकर कलाकार अपना सृजन करने लगा। हालांकि सिनेमा को बहुत अधिक समय नहीं हुआ था, लेकिन उसने अपना प्रभाव बहुत तेजी से जनता पर बना लिया था। 1950 के बाद की फिल्मों में भारतीय समाज की तमाम विसंगतियों और उपलब्धियों को एक साथ प्रस्तुत किया गया। फिल्मी गीतों ने जनमानस पर जादू सा असर किया। हिंदी फिल्मी गीतों का समृद्ध इतिहास रहा है। 1950 का दशक आदर्श दौर है। इस दौर में फिल्मकारों के दिमाग में भी देश और समाज के प्रति चिंतन हावी था। यह महबूब खान, दिलीप कुमार, राज कपूर, बिमल रॉय, के ए अब्बास, गुरुदत्त, चेतन आनंद, देव आनंद का चरम दौर है। इसी दशक में सत्यजीत राय ने भी अपनी सजग चेतना से पूरे भारतीय चिंतन को प्रभावित किया। इस दौर की शुरुआत में आवारा जैसी बेहतरीन फिल्म आई। मदर India और जागते रहो जैसी फिल्में भी इसी दौर में बनी। 1955 में राज कपूर की फिल्म श्री 420 आई। इस फिल्म में नायक अमीर होने के लिए गलत राह पर चल पड़ता है, लेकिन अभिनेत्री अपने आदर्श से जरा भी नहीं डिगती और अंततः नायक भी आदर्श की ओर लौट आता है। इस दौर की फिल्मों में आदर्श की जीत बहुत आम परिघटना थी। दरअसल फिल्मी गीतों का 1950 में प्रदर्शित फिल्म दहेज ने भारतीय सिनेमा में यथार्थ की ऐसी तस्वीर प्रस्तुत की जिसकी आवश्यकता आज भी समाज को बराबर महसूस होती है। दहेज जैसी गंभीर समस्या पर बनी यह फिल्म अपने समय की क्रांतिकारी फिल्म मानी जाती है। ऐसे समाज में जहां स्त्रियों को अपने मन से हंसने का भी अधिकार नहीं था, उस समय में उनके हित के लिए बनाई गई यह फिल्म हिंदी सिनेमा में मील का पत्थर साबित होती है। उन्नीस सौ बावन में जब प्रथम अंतर्राष्ट्रीय फिल्म समारोह मुंबई में आयोजित हुआ, तब इसका अमिट प्रभाव हमें भारतीय सिनेमा पर देखने को मिलता है। 1955 में प्रदर्शित सत्यजीत रे की फिल्म पाथेर पांचाली ने विश्व स्तर पर भारतीय सिनेमा को स्थापित किया, जिससे हिंदी सिनेमा को एक नई पहचान मिली। इसने विश्व जगत से जुड़ने का रास्ता भी खोल दिया। भारतीय फिल्म जगत को अंतर्राष्ट्रीय पहचान साथियों तब मिली जब इस फिल्म की को अभूतपूर्व देसी विदेशी पुरस्कारों के साथ सर्वश्रेष्ठ मानव वृत्त चित्र के लिए कांस पुरस्कार दिया गया। इस समय की फिल्मों ने भारतीय जनता को मनोरंजन के साथ ही सामाजिक सरोकारों और समस्याओं से भी बखूबी रूबरू किया। इसी समय प्रदर्शित मदर India ने गांव की उस तस्वीर को दिखाया जिसे प्रेमचंद ने अपनी रचनाओं में पेश किया था। इसमें महाजन के हाथों किसानों के शोषण तथा उनकी पीड़ा को बहुत ही मार्मिक ढंग से दिखाया गया। गांव की संस्कृति, उसके रीति रिवाज और परंपराओं को मधुर संगीत में लपेटकर सामने रखने के कारण यह फिल्म भारतीय सिनेमा में मील का पत्थर बन गई। इस फिल्म में नरगिस ने भारतीय नारी के चरित्र को इस गहराई से निभाया कि वह किरदार भविष्य में आने वाली अभिनेत्रियों के लिए चुनौती बन गया और आज तक भी बना हुआ है।
पचास से लेकर सत्तर के दशक को भारतीय सिनेमा का गोल्डन इरा कह सकते हैं। यह वह समय था जब देश आज़ाद हुआ था। पहली बार न केवल हमारा संविधान लिखा गया, बल्कि प्रथम लोकसभा चुनाव और पंचवर्षीय योजनाओं के आसरे विकास की चमचमाहट के सपने भी दिखाए जाने लगे। उसने अपनी बातों के स्मरण के लिए विभिन्न प्रकार के चिन्हों का निर्माण किया, जो बाद में धीरे धीरे सुदृढ़ लिपियों में बदलते गए और उनका विकास होता चला गया। लिपि के शोधकर्ताओं और वैज्ञानिकों ने चित्रों एवं लकीरों के माध्यम से इसे विकसित किया और वर्णकार रूप भी दिया। धीरे धीरे इन आकृतियों को प्रतीक चिन्हों में बदला जाने लगा, जिसका नाम शब्द में लिपि दिया गया। लिपि के माध्यम से ही धीरे धीरे विविध भाषाओं की लिपियाँ बननी प्रारंभ हो गई। दरअसल, हिंदी भाषा का रंग रुतबा ही कुछ और है। इसकी विशेषता यह है कि इसको जैसे चाहे इस्तेमाल कर सकते हैं। भाषा में जितना रागात्मक, भावनात्मक राग होगा, वह उतना ही समृद्ध होगी। हिंदी सिनेमा में महत्वपूर्ण लेखन, राही मासूम रजा वास्तव में साहित्य और सिनेमा के बीच में सेतु का काम करते हैं। वे भाषा को जनता से जनता को जोड़ने का माध्यम मानते हैं। उनका मानना है कि भाषा जाति से नहीं, समाज और व्यक्ति की रुचि से निर्मित होती है। उनकी बहुचर्चित अपनी किताब सिनेमा और संस्कृति में उन्होंने सिनेमा के विभिन्न बिंदुओं पर बात की है। दरअसल, ये सपने सही मायनों में सिनेमा में भी खूब दिखाए गए। नेहरू उस दौर में जहाँ अपने पंचशील के सिद्धांतों और समाजवाद के ककहरे को लोगों के बीच में सिखा रहे थे, वहीं सत्यजीत रे ने अपनी नज़र से सिनेमा को पूरी तरह से बदल दिया। पाथेर पांचाली, अपूर संसार, अपराजितों से उन्होंने देश में यथार्थवादी सिनेमा की नई लकीर खींची तो वहीं नेहरू के समाजवाद को राज कपूर ने असली पहचान दिलाई। इसी दौरान में सोहराब मोदी, बिमल रॉय, राज कपूर, गुरुदत्त, ऋषिकेश मुखर्जी ने अपने सिनेमा द्वारा सामाजिक मुद्दों से इतर यथार्थवादी फ़िल्मों का युग भी शुरू कर दिया। इस दौर में भी गुरुदत्त की प्यासा को कोई कैसे भूल सकते हैं, जो आदर्शवाद को अपने अंदाज में ठेंगा दिखा रहे थे। इस फ़िल्म के गीत जिन्हें हिंद पर नाज है, ने उस दौर में नेहरू को कोप भवन में जाने से मजबूर कर दिया था। उपरोक्त बातों का संदर्भ इतना ही है कि यह जो सिनेमा की नई ज़मीन तैयार हुई, इससे भाषा को भी नया रूप मिला।
बांग्ला साहित्य और cinema का हिंदी साहित्य और cinema से गहरा संबंध है। आम जीवन को अपने साहित्य का हिस्सा बनाने वाले शरद चंद्र के उपन्यास देवदास पर उसी नाम से बनी फिल्म, जिसने कमाई का एक अच्छा खासा रिकॉर्ड बनाया, देवदास की भाषा ने फिल्म को महत्वपूर्ण रूप दे दिया। दिलीप कुमार के संवाद अदायगी का कायल पूरा देश हमेशा रहा है। संवादों को ठहर ठहर कर बोलने का अंदाज दिलीप कुमार की लोकप्रियता का सबसे बड़ा कारण है। बांग्ला साहित्य पर बनी फिल्में हिंदी में इसलिए सफल हुई क्योंकि उनकी संवाद योजना जनमानस को संप्रेषित करने में सफल हुई। हिंदी में कमलेश्वर अत्यधिक आकर्षण बिंदु रहे क्योंकि उनकी भाषा का क्लेवर आम जनता से सीधा सीधा जुड़ता है। कमलेश्वर की कई कृतियों पर फिल्में बनी और उन्होंने दर्जन भर फिल्मों की पटकथा भी लिखी। सत्तर का दशक हिंदी cinema का सबसे ऊर्जावान समय माना जाता है। भाषा और साहित्य की सबसे सार्थक बहस इस दौर में ही संभव हुई। इसी समय हिंदी साहित्य की प्रवृत्तियों में चूंकि तेजी से बदलाव आना आरंभ हुआ, कमलेश्वर के मित्र रहे राजेंद्र यादव के उपन्यास सारा आकाश पर फिल्म बनी, जो कि पहले तो बहुत कम लोगों ने देखी, लेकिन आलोचकों की प्रतिक्रिया के बाद फिल्म ने अपार सफलता प्राप्त की। इस फिल्म ने अपनी संवेदना से लोगों को बहुत प्रभावित किया। राजेंद्र यादव के उपन्यास पर आधारित सारा आकाश न केवल कथाकृति को पूरी ईमानदारी के साथ प्रस्तुत करती है, अपितु कथानक के घटनाक्रम को भी पूरी वास्तविकता के साथ चित्रित करने में सफल रही है। इस भाषा, इस फिल्म की भाषा में जो आंतरिक पीड़ा का दर्शन है वह अद्भुत है। जीवन की त्रासदी और टूटन संवादों से नहीं बल्कि मूक भाषा से अभिव्यक्त हुई है। cinema की भाषा में जो अनकहा है वही सार्थक है, बाकी तो केवल संवाद है। फिल्म के नायक का अपनी गलतियों का एहसान होना और फिर अपनी पत्नी के साथ लिपटकर बहुत देर तक रोना फिल्म की भाषा दृष्टि से बहुत ही मार्मिक है। राजेंद्र यादव की पत्नी और हिंदी साहित्य की विख्यात कथाकार मन्नू भंडारी की कहानी यही सच है पर रजनीगंधा नाम से फिल्म बनी, जिसने खूब चर्चा बटोरी। हिंदी साहित्य की कृतियों पर बासु चटर्जी, ऋषिकेश मुखर्जी, गोविंद निहलानी, श्याम बेनेगल, अरुण कौल, गुलजार आदि ने कई निर्णायक फिल्मों का निर्माण किया। मणि कौल ने साहित्यिक कृतियों के फिल्मांकन से अपनी गरिमामयी छवि भी स्थापित की।
साथियों, हिंदी की क्लासिकल रचनाओं पर फ़िल्म निर्माण कर उन्होंने दर्शकों और आलोचकों का ध्यान अपनी तरफ़ खींचा। उनकी फ़िल्में साहित्य और cinema के संबंध की गहराई को बहुत बहुत ही बारीकी से प्रस्तुत करती हैं। उनकी फ़िल्मों की भाषा ने हिंदी cinema को बिल्कुल नई तरह की भाषा दी। संवादों को काव्यात्मक स्वरूप देकर रोचक बना देने की कला केवल और केवल मणि कौल के पास थी। इस संबंध में cinema चिंतक प्रयाग शुक्ल कहते हैं कि मणि कौल हिंदी cinema के उन फिल्मकारों में हैं जो अपनी रचनात्मकता में किसी किस्म का समझौता करना पसंद नहीं करते। उन्होंने अपनी सृजन धर्मिता को हिंदी cinema के परंपरागत स्वरूप से बिल्कुल अलग हटकर स्थापित किया। वे cinema को साहित्य के स्तर पर और उससे भी आगे जाकर कविता की तरह अमूर्त रूप में प्रस्तुत करते हैं। मणि कौल की सिनेमाई प्रस्तुति और निर्देशन क्षमता वाकई अद्भुत है। इसके विषय में आलोचक प्रयाग शुक्ल फिर कहते हैं कि मणि कौल के cinema में मौन की एक अहम भूमिका है। उनके कुछ फ़िल्मों में शब्द के बाद फिर शब्द पर पहुँचने में लंबे अंतराल हैं। इन अंतरालों में जो कुछ घटित होता है, वह गौर करने वाला है। मणि की इस भाषा और सीने दृष्टि की ओर ध्यान दिए बगैर एक प्रवाद यह भी फैलाया गया कि उनकी फ़िल्में तो बड़ी शिथिल हैं, न उनके संवादों में कुछ घटित होता है, न ही कथा क्रम को कोई गति मिलती है। जबकि स्थिति यह है कि वे शब्द और मौन और ध्वनि और संगीत और आंगिक भाषा के बीच एक दुर्लभ सुमेल कायम करके दर्शक को एक नई तरह से संबोधित हुए थे। मणि कौल अनोखी अंदाज के फिल्मकार हैं। उनकी उसकी रोटी आषाढ़ का एक दिन, जो कि मोहन राकेश की उससे जुड़ा हुआ है, दुविधा विजयदान देथा, सतह से उठता आदमी मुक्तिबोध और नौकर की कमीज विनोद कुमार शुक्ल की है। ये फ़िल्में बहुत ही सफल रही हैं। दरअसल साहित्य एक शब्द विधा है, इसलिए उसकी अनिवार्यता भाषा है, ना कि कैमरा। यह अपने आप में एक पूर्ण एवं आत्मनिर्भर विधा है। उसे पाठक चाहिए, दर्शक नहीं। यहाँ तक कि नाटक के दर्शक की मानसिकता पाठक की मानसिकता के अधिक निकट होती है, बजाय cinema के दर्शक के। फिर ऐसी बात भी नहीं है कि जो नाटक खेला ना जा सके वह व्यर्थ होता है। लोकमंच की बात अलग है, किंतु साहित्यिक नाटक पूरी तरह दर्शकों पर अवलंबित नहीं होता।
इसलिए यह तो कहा ही नहीं जा सकता कि श्रेष्ठ साहित्य पर श्रेष्ठ फ़िल्में ही बनाई जा सकती है, या हर अच्छे साहित्य पर फ़िल्म बननी चाहिए, या हर फ़िल्म साहित्य पर ही बननी चाहिए। सत्यजीत रे उन फिल्मकारों में थे जिन्होंने साहित्य पर सबसे अधिक फ़िल्में बनाई, किंतु उनकी सभी फ़िल्में साहित्य पर नहीं हैं। मित्रों 1990 के बाद आर्थिक उदारीकरण के आरंभ ने हिंदी फ़िल्मों को भी बदल दिया। क्योंकि हिंदी भाषा सिनेमा की लोकप्रियता का बहुत बड़ा कारण है, इसलिए निर्माताओं ने इसमें पैसा भी खूब लगाया। हिंदी सिनेमा में राज कपूर से रणबीर कपूर तक ने जो कुछ भी कमाया, वह हिंदी भाषा के द्वारा ही संभव हो पाया। बात यहाँ हिंदी की विकास यात्रा की हो रही है तो इसमें कोई दो मत नहीं है कि सन 2000 के बाद सिनेमा की भाषाई अस्मिता में तेज़ी से बदलाव हुआ। यहाँ यह समझना बहुत आवश्यक है कि हिंदी सिनेमा का अर्थ अब हिंदी भाषा से नहीं, बल्कि हिंदुस्तानी भाषा से है, क्योंकि यहाँ पंजाबी, भोजपुरी भी खूब चलती है। इतना ही नहीं, मिशन कश्मीर फ़िल्म के बहुचर्चित गीत, बुमरो बुमरो शाम रंग बुमरो, आए हो किस बगिया से तुम, में कश्मीर के शब्दों को लिया गया है। अगर हम हिंदी सिनेमा के इतिहास को उठाकर देखें तो यहाँ अलग अलग प्रदेशों के लोगों ने खूब काम किया, जैसे शांताराम मराठी से, विमल रॉय बंगाली से। बहुचर्चित फिल्मकार महबूब खां गुजराती थे, बी आर चोपड़ा सहित तमाम लोग पंजाब से हैं। इन लोगों ने हिंदी सिनेमा को समृद्ध किया, जबकि यह उनकी भाषा नहीं थी। लेकिन इन लोगों ने हिंदी भाषा में फ़िल्में बनाकर अपनी भाषा से बाहर के दर्शकों तक पहुँचने की कामयाब कोशिश की। हिंदी सिनेमा के साथ गैर हिंदी भाषी कलाकारों के जुड़ाव को फ़िल्म निर्माण और निर्देशन के साथ साथ संगीत, पटकथा, छायांकन, संपादन अर्थात सिनेमा के प्रत्येक क्षेत्र में देखा जा सकता है। सिनेमा एक लोकप्रिय माध्यम है। इसमें सब तरह के फिल्मकार सक्रिय हैं। इसको साहित्य की तरह कला मानने वाले भी बहुत हैं। साथियों, भारतीय सिनेमा में जब भी भाषा की बात होगी, स्त्री दृष्टि से भी उसका मूल्यांकन होना ही चाहिए। स्त्री जीवन की छवि को समझने के दो महत्वपूर्ण कोण हैं। पहला, वे फिल्में जो स्त्री समस्याओं को ध्यान में रखकर ईमानदारी से बनाई जा रही हैं, और दूसरा, cinema में स्त्री को अपनी जगह बनाने के लिए किए गए संघर्ष और समझौते को दिखाना। जाहिर है cinema आम जनता के लिए बनाया जरूर जाता है, पर उसका उद्योग पूंजीवादी है जो अपने अंदर प्रवेश करने के लिए सिर्फ और सिर्फ प्रतिभा की डिमांड नहीं करता है। डिमांड शब्द पर गौर करें तो cinema का छुपा रुस्तम शब्द है। समय समय पर यह डिमांड यौन शोषण से बलात्कार तक की यात्रा भी करता है। cinema उन्मुक्त विधा का साधन है। यह सफलता के लिए उन्मुक्तता और दैहिकता का प्रचुर मात्रा में प्रयोग होता है, जो कि अब तो चरम पर है। भूमंडलीकरण के प्रभाव से एक अच्छी चीज यह भी हुई है कि कई भाषाओं की फिल्म इंडस्ट्री में हिंदी भाषा में अनुवाद होकर फिल्में आने लगी हैं, जिन्हें cinema में लिखने, पढ़ने और देखने की रुचि होने के कारण मैं अक्सर देखती हूँ। जहां तक भारतीय cinema में तमिल, तेलुगु और भोजपुरी cinema, जिनका बाजार इस समय आपको यकीन नहीं होगा, बाजार इनका अरबों में है, इनको छोड़ दें तो हिंदी और बांग्ला में स्त्री विमर्श के बिंदुओं पर खूब बात हो सकती है। तमिल, तेलुगु और भोजपुरी cinema में नायिका की भूमिका नायक के तनाव और खुशी को नाच गाकर बांटने से कहीं अधिक नहीं है। भोजपुरी cinema का दर्शक और निर्देशक दोनों ही स्त्री की दैहिकता और उसकी बोल्ड भाषा को खूब बेचना जानते हैं। हमारा cinema दरअसल नैतिकता और परंपरा के इतने बैरियर तोड़ चुका है और हम उसके साथ इतने एडजस्ट हो चुके हैं कि रॉकस्टार की नायिका नायक से अश्लील फिल्में देखने, शराब पीने के बाद जब खुलती है और यह कहती है वापस आकर खूब गंद मचाएंगे, तो उसे सुनकर बुरा नहीं लगता, बल्कि उससे हम स्त्री को उसकी भाषा में मुक्त होते हुए देखते हैं। साथियों, इतना ही नहीं, जब हम जिस नायिका की छुई मुई और शर्माते लजाते रूप से प्रेम करते हैं, उसे दबंग का नायक जब कहता है भयंकर खूबसूरत लग रही हो, तो सुंदरता की उस लिम की बिल्कुल सारी की सारी लिमिट्स तोड़ देता है, जिसे भारतीय दर्शक देखने का आदी है। नायक के पीछे भागती और उसके साथ गाना गाती दबंग की नायिका जब यह मार से नहीं प्यार से डर लगता है साहब कहती है, तो यहां से भाषा की एक नई परंपरा शुरू होती है। साहित्य हो, cinema हो या मनुष्य द्वारा रचित कोई भी कला हो, उसमें स्त्रियों के लिए मुक्ति के मार्ग अवश्य देखे जा सकते हैं।
अभिव्यक्ति के तमाम साधनों ने हाशिए पर खड़ी आवाज को मुख्य धारा में शामिल करने का सार्थक प्रयास किया है। कलाएं ना होती हम मानसिक रूप से अभी और भी पीछे होते। साहित्य इन कलाओं में सर्वश्रेष्ठ है, क्योंकि प्रत्येक व्यक्ति इसे अपने अपने तरीके से ग्रहण करता है। आज जब हम आधुनिकता की अंतिम छोर पर खड़े होकर उत्तर आधुनिकता का स्वप्न बुन रहे हैं, तब ऐसे में पितृसत्ता से घबराने की आवश्यकता नहीं है, बल्कि उन चुनौतियों की तरफ ध्यान देने की आवश्यकता है जिन पर कभी विचार ही नहीं हुआ। साहित्य को अब आम जनता तक ले जाने की आवश्यकता है। यही समय की मांग है और जरूरत भी। आजकल फिल्मों में स्त्रियों को गाली देते हुए, यौनिकता पर खुलकर बात करते हुए दिखाया जा रहा है। आजादी के बाद ऐसा इसलिए हो रहा है क्योंकि ऐसी बोल्ड महिलाओं को पुरुष वर्ग चटकारे लेकर देखता है। हिंदी की महत्वपूर्ण साहित्यकार मैत्रेयी पुष्पा इसका लगातार विरोध करती हैं। वे कहती हैं, किसने बनाई माँ बहन की गालियां? स्त्रियों ने तो नहीं, पुरुष जो स्त्री के सम्मान का दम भरते हैं, उन गालियों का खुले से खुला व्यवहार करते हैं, व्यवहार करते हुए मर्दानगी दिखाते हैं। ये गालियां मर्दों की जुबानी मानो आदत ही बन चुकी है। इतना ही नहीं, वह उन स्त्रियों को भी कटघरे में खींच लाती हैं जो आधुनिकता की चकाचौंध में खुद गालियां देती हैं। मैत्रेयी जी ने उन्हें भी स्त्री विरोधी करार दे दिया है, क्योंकि उन्हें यह सच पता है कि गालियां जब भी दी जाती हैं उसके केंद्र में स्त्री ही होती हैं। इसीलिए वे कहती हैं, अगर कुछ फैशन प्रस्त युवतियां मर्दों की तरह ही गालियों का व्यवहार कर रही हैं तो उनसे ज्यादा स्त्री विरोधी भला कौन होगा। cinema के साथ ही सोशल मीडिया पर भी स्त्री भाषा का दुरुपयोग पुरुष और स्त्री दोनों ही मिलकर लगातार कर रहे हैं। आजादी के बाद cinema अब इतना बड़ा माध्यम हो चुका है कि उससे सामाजिक संरचना के बदलते परिदृश्य का भी पता चलता है। अपने सौ वर्ष से अधिक की पूरी कर चुका जो यात्रा cinema की दुनिया बहुत बदल चुकी है और उसी के हिसाब से उसकी भाषा भी निरंतर बदली है। हिंदी cinema के गीतों की चर्चा किए बिना cinema की भाषा से उसके संबंध को समझा ही नहीं जा सकता। आज पूरी दुनिया में हिंदी भाषा, हिंदी फिल्में देखी जाती हैं और समझी भी जाती हैं। हिंदी फिल्मों के गीतों की भाषा इतनी लोकप्रिय है कि कई सारे विदेशी लोग भी इसके सम्मोहन में आ जाते हैं। हिंदी फिल्मी गीतों ने भाषा की तमाम छवियों को सामने लाने का प्रयास किया है। लोकप्रिय फिल्म दिल एक मंदिर में राजेंद्र कुमार और मीना कुमारी के बीच के एक प्रेम गीत से बात पता चलती है। हसरत जयपुरी द्वारा लिखित इस गीत की भाषा देखिए।
यहाँ कोई नहीं तेरा मेरे सिवा, कहती है झूमती गाती हवा, तुम सबको छोड़कर आ जाओ, आ जाओ, आ जाओ, तुम सबको छोड़कर आ जाओ, आ जाओ, आ जाओ। इस गीत में अर्थ देने वाले शब्द पांच से छह ही है, लेकिन नायक और नायिका की मनास्थिति का पूरा सजीव वर्णन करने में सफल है। यही cinema की विशेषता है। cinema को तीन घंटे में पूरा जीवन चित्रित करना होता है, इसलिए उसकी भाषा मजबूत होनी चाहिए। cinema की भाषा जितनी सहज होगी उतनी ही मारक होगी। किशोर कुमार और आशा भोसले ने कई गाने साथ गाए, उनकी जोड़ी लोकप्रिय है। नमक हलाल फिल्म में अमिताभ बच्चन और स्मिता पाटिल पर फिल्माया गया गाना जो कि खूब चर्चित हुआ, अरे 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 ना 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 ना, आज रपट जाए तो हमें ना उठाइयो, आज फिसल जाए तो हमें ना उठाइयो, हमें जो उठाइयो तो, हमें जो उठाइयो तो खुद भी रपट जाइयो, हाँ खुद भी फिसल जाइयो। यह उस दौर का गीत है जब फिल्मों में गीतों की भरमार होती थी। अमिताभ बच्चन ने फिल्मी दुनिया को पूरी तरह बदल दिया। उनके पास जो भाषा थी वह किसी के पास नहीं साथियों, इसलिए वे सबसे ज्यादा लोकप्रिय हुए। इस गीत में संभवतः वह पहली बार इतना खुलकर सामने आए। cinema और साहित्य के गीतों में तकनीकी अंतर है। साहित्य शब्द की गरिमा को बनाए रखता है, जबकि cinema शब्द की गरिमा को बिगाड़ने का भी काम करता है। इस गीत में सार्थक शब्दों की संख्या कम है, लेकिन अपनी संप्रेषण क्षमता के कारण खूब लोकप्रिय है। आज भी इसको खूब सुना जाता है। इस प्रकार देखें तो हिंदी भाषा के प्रसार में हिंदी cinema का बहुत बड़ा योगदान है। cinema और Media ने मिलकर हिंदी को समृद्ध किया है। भारत क्या, दुनिया के किसी भी कोने में चले जाइए, आपको हिंदी cinema से प्यार करने वाले मिलेंगे। भाषा की सहजता और मारक क्षमता हिंदी cinema को लोकप्रिय बनाती है। आज cinema दुनिया का सबसे लोकप्रिय माध्यम है, तो इसलिए क्योंकि इसकी भाषा आम जनता से जुड़ने में पल भर का समय नहीं लगाती है। मुझे लगता है इस व्याख्यान के बाद हिंदी cinema की जो भाषा यात्रा है उसको हम अवश्य ही समझ पाएंगे। और व्याख्यान को समाप्त करते करते मैं आपको फरवरी 2013 का अंक हंस नया ज्ञानोदय अंक 102 अपनी माटी ब्लॉग्स पढ़ने के लिए आप सभी साथियों से कहना चाहूंगी। आप इनको पढ़ोगे तो अवश्य ही हिंदी cinema की विकास यात्रा पर आपकी दृष्टि और भी व्यापक बनेगी। आप सबका बहुत बहुत धन्यवाद। सादर नमस्ते।